हेलो डियर इस्टूडेंट, मैं सीव सर आपका स्वागत करता हूँ, हमारी योट्यूब चैनल ग्राउंटीज में, आज हम 36 गर्मादमिक सिक्षा मंदर रायपूर काक्षा दस्वी विससे हिंदी, माह नौंबर असाइमेंट नमबर चार को कम्प्लिटली सोलो करेंगे, दोस आपको क्यमेस्टी के कॉम्पेटिशन एक्जाम के लिए भी कोश्टन कराया जाएगा, तो यह चैनल आपको सब्सक्राइब करना बहुत ही महत्पूर होगा, चलिए आगे बढ़ते हो, एसाइमेंट को सॉल्फ करते हैं, तो प्रशने करमांग एक आप से क्या पूछा गया देखने हैं, प्रशने एक है, मरिया प्रथा ने सीकुमार की जिन्दगी को किस तरह बतल दिया, ति इसका उत्तर हो जाएगा आपका, सीकुमार एक किसाम था, किन्तु उसके पीता के मित्तु के बाद उसे मरिया भात खिलाने से उससे करज लिया था, उसे चुकाने के उसने अपनी जमीन बेच दिया, जिससे वह एक मजदूर की भाती जीवन जी रहा था, वह अपने दोस्तों के साथ आ गया, कहां सहर, वहां उसने प्राइवेट पुलिस की नौकरी कर ली, जहां पर तोड़ फुर विभाग मिला, एक आदमी ने इसका विरोध किया और पुछा गया है आपसे, कि कोठी में धान चलक जाए, जिन्दगी फिर चमक जाए, पंक्ती का आज से क्या है, आपको इसका अर्थ लिखना है, बताना है, तो धान के अच्छी फसर होने से, मेहंत कस, किसान के जीवन धान की कोठी भर जाए, वह जीवन में खुसाली आए, अर्थात, ना का रात्मिक सोच को, छोड़कर सका रात्मिक सोच अपनाना है, इसी के बारे में पुछा गया है, अब आता है प्रशन कर्मा का आपका तीन, प्रशन तीन में दो प्रशन पूछे गए हैं, आ और ख, तो यहाँ पे आ में पूछा गया है, बास के हरे भरे पे लेका कहते हैं कि बास कहरे भरिपेड की तरह हिलना जुगना अपने जीवन में भी हो अर्थात हमारा विक्ति तो दृड़ हो की परिस्थितियां में जुगना आना चाहिए थूंड की तरह दृड़ना में रहोगे तो कोई हमें नुकसान पहुंचाता सकता है क्योंकि सा के जीवन सहली कैसी होती है अपने सब्दों लिखे तो यहां पर आपके तानत सा के बारे में लिखना अपने सब्दों में तो यहां पर दिया हुआ है अच्छे सा वीडियो को पोस कीजिए और पोस्ट करके एंशर को complete कीजिए यहां पर आपका answer complete हो जाएगा चलिए आप यहाँ पर संदर भी लिखने है प्र्संग लिखने और आपको प्रसंग किस प्रकार बढ़ता है। उसकी तुलना जर्णों के माद्यम से करते हुए कवी ने वर्डन किया है आगे बढ़ेंगे तो फिर इसका आ जाएगा आपका ब्याक्या तो यहां पर आप वीडियो को पॉस किजिए और ब्याक्या लिखे कि कवी कहते हैं कि जर्णों में वह गती है यवन का है जर्णे जब यवन रूप में मदस्त होकर आगे बढ़ते हैं तो सिर्फ एक ही आवाज कल-कल की ध्वानी करती हुए अपनी मस्ती से गाता हुआ आगे बढ़ता है उसके सामने कई परकार के अवरोध पैदा होते हैं जैसे बड़े-बड़े चट्टानों से टकराना वह वनों में करते हुए हुए हमें आगे करम से बढ़ते रहना चाहिए यही कवी बताना चाहते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं प्रशन पांच में आप से पूच्छा है कि निमने लिखित विश्यों में से किसी एक विष्यप लगबक 1500-200 सब्दों में आपको निहीं बंद लिख स्वक्ष भारत अभियान या स्वक्ष भारत केंपेन भारत सरकार द्वारत चलाया जा रहा एक सफाई अभियान है जो कि भारत के प्रधान मंतिर नरेंद मोदी जी द्वारा महात्मा गांदी की 145 जन्वत दिवस पर उनके स्वक्ष भारत के सपने को सकार करने के लिए स्वक्ष भारत अभियान क्यों मनाया जाता है प्रस्ताणा सुख्ष भारत अभियान का अशर क्या रहा क्या हमारे देश पे असर पड़े रहा है नहीं पड़े रहा है खिस हद्थ तो यहां पर आपने इसकर्स लिखे देंगे क्या होता है स्वक्षा भारत अभियान से भारती नागरिकों में सौच सफाई आधी के जागरुकता फैलने के साथ साथ उनके जीवन इस तर में भी सुधार देखने को भी मिला है इस अभियान का यह असर हुआ कि देश के कोने को में भाग लेने लगा जिस्चे देश पहले के तुलना में साथ होने लगा यदि सभी नाकरिक ऐसी प्रयत्ने करते रहें तो जो सपना देखा गया है वो पूड़ होते देर नहीं लगेगी थैंक्यों यहां हेलो डियर स्टुडेंट मैं से उसर आपको स्वागत करता हूं ह हमारे यूट्व चैनल में ग्राउंटेज में बच्चो यह चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्फ फ्यूल चैनल है इस चैनल को जरू सब्सक्राइब करें क्योंकि जैसे बोर्ड का टाइम आएगा आपको इंपोर्टन कोश्चन यहां पर अपलोड किया जाएगा बोर्ड के इस चैनल के दौर आपको केमेश्ट्री का एक फर्फेक्ट क्लास दिया जाएगा तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें क्योंकि 11 और 12 में दोनों आपके फाइदेमन्त होने वाले है इस चैनल से चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग एसाइमेंट सॉल्व करते हैं मंत न इसका आपको एंसर देना सबसे पहले एका इसके बाद देना आपको बी का तो यह रहाँ का एका एंसर कंप्लीट एंसर जिसे आप वीडियो को पॉस्ट करके आप अच्छे से एंसर नोंट डाउन कर लेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेस्टन नंबर A1 का B, B में क्या पूछा गया है कि What was the mood of the headmaster when he entered the class तो इसका आपको एंसर यहाँ पे दिया हुआ है इसे भी आप पॉस्ट करेंगे और बहुत अच्छे से साब सब्सक्राइब लिख रहेंगे वीडियो को जाता देर ना बढ़ाते हुए, shortcut हम लिखते चलते हैं चलिए, आ आगे देखते है कि Question No.2 में क्या पूछा गया है, Question No.2 में पूछा गया है कि Fill in the blanks using correct alternative, यहाँ पे correct alternative आपको fill करना है जहाँ पे भी blank दिया गया है, तो A number है, The sky is overcast, it blank ran, ठीक है, इसके complete answer लास्ट में दिया जाएगा, पहले के Question देखते चलते हैं हम लोग, B में पूछा ग We are very late for school, ठीक है, C में है, He is working hard so that he blank is 10 first in the class, ठीक है, फिर D है, इसे प्रकार से E है और F है, यहाँ पे आप से 6 questions पूछेगे हैं, 6 number के लिए, यहाँ पे आपके सभी का answer अच्छा सा दिया हुआ है, जो correct alternative है, इसे आप वीडियो को post करेंगा, बहुत ही अच्छे से पूरे को correctly fill करेंगे, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं, question number 3, क्या पूछा गया है, तो question number 3 में आप से यहाँ पे question पूछा गया है, write an essay on any one of the following topics, यहाँ पे आपके पास पांच topic दिये गए हैं, जिसमें सब किसी एक topic पे आपको ऐसे लिखना है, ठीक है, पहला है आपका advantage and disadvantage of online study, second है science is a, one of course, third है coronavirus, a pandemic, fourth है importance of trees and fifth है 36 गर्दा, beautiful world of tribal India, ठीक है, तो इन आपको पांच topic में किसी एक पे ऐसे लिखना है, चलिए हम लोग यहाँ पे ऐसे लिखते हैं, importance of tree पे, तीस तरीके साब पहले heading डालेंगे इस इंटर्वे, इसके बाद answer लिखना आप इस्टार्ट करें हैं, चलिए तो आगे answer हम लोग लिखते हैं, यहाँ पे वीडियो पॉस्ट करेंगे, यहाँ तक एंटर नोट डाउन किस जाएगा, आगे बढ़ाते हैं, तो यहाँ पे कुछ इस परकार से आप 20-20 में heading डालते जाएंगे, black man से ताकि देखने वाले को भी बहुत अच्छा लगा, और वो आपको full marks दे सकें, assignment में, assignment में अच्छे marks मिलेंगे, तो आपको board में भी अच्छे marks मिलेंगे, वहाँ से भी आपको 30% marks मिलने वाले हैं, चलिए आगे बढ़ाते हैं, तो इस परकार से वीडियो को पॉस्ट करके पूरी answer लिक लेंगे, completely, और आगे बढ़ाते हैं, तो यहां तक आप note down कर लिजिए, ठीक है, इसके बाद थोड़ा और answer बागी है, जिसे यहां पर बढ़ाते हैं, इसके बाद आपका conclusion आ जाएगा, और answer complete हो जाएगा, चलिए, और थोड़ा से आगे बढ़ाते हैं, तो यह इस परकार से आपका answer complete हो जाता है, hello dear student, मैं स assignment solve करेंगे, साथ ही इस channel को आप जरूर subscribe करेंगे, क्योंकि subscribe आप करेंगे, जैसी board का type आएगा, आपको 10th और 12th के दोनों की important question दिया जाएगा, जिसका तयारी कर, आप लगबग board exam में 80% marks जरूर ला सकते हैं, तो इस channel को जरूर subscribe करें, चलिए, देखते हैं आगे question number 1, क्या इस चार सीजे पूछी गई हैं, लिकिन इसके बारे मापको क्या लिखना है, रासायनिक सुत्र और रासायनिक नाम लिखना है, तो चलिए, हम लोग एक एक करके बारी-बारी से लिखने हैं, सबसे पहले उत्तर number डाल लेंगे, अब क्या पूछा है, खाने का सोडा, खाने क नाम होता है, सोडियम कार्बोनेट, इससे परकार से हम लोग सा की और बढ़ते हैं, तो सा है आपका प्लास्टर और पेरिस, ठीक है, क्या है आपका सा प्लास्टर और पेरिस, तो प्लास्टर और पेरिस का रासानिक नाम हो जाएगा, कल्सियम सल्फेट हाइडरेटेड और उसका सूत्र हो जाएगा CaSO4 इन्टू हाप 1 बटा 2 H2OO इसे पर कर लास्ट में आपका विरंजक चूड़ विरंजक चूड़ा का रासाने के नाम हो जाएगा कैलसियम ऑक्सिकलोराइड और सूत्र हो जाएगा CaOCl2 इस पर कार सबका प्रशने 1,2 होता है आगे बढ़ते हैं प्रशने करमाग 2 की और प्रशन 2 में आपसे क्या पुछा है कि मिसेल का निर्मार किस पर कर होता है समझाईए आपको इसकी पूरी परकिर्या को समझाना है तो देखिए इसका आपका अंसर हो जाएगा कि जब कपड़े को साबुन के घोल में डुबाया जाता है तो साबुन का रिड आयन अर्था तेल मैल के चारो और गोली आकार में इस परकार की विवस्थित हो जाते हैं कैसा यहां आगे आपका अंजर दिया हुआ है हो जाता है कि हाइडोकारबन स्रिंखला वाला सीरा पूच अंदर की ओर तथा सी ओ ओ माइनस वाला सीरा बाहर की ओर काटो की तरह निकला रहता है इस परकार साबुन के अडु मिसेल का निर्मार करते हैं जैसे यहां पर देखिए आपको यह रहा यह पूरा गोली संजचना बणा हुआ है इसपरकार से आपका संदश्या बन जाता है कि धम नी एंवन सीरा में कोई चार अंतर आपको लिखना है इस परकार साप यहां पर अंतर लिखनेंगे कि एक डबब बना लेंगे पहले एक साइड सीरा लिख लेंगे एक साइड धमनी लिख देंगे इस परकार से हो जाएगा अब एक नमरिंग डालेंगे क्रम शंख्या और इस परकार से चार अंतर आप लिख लेंगे ठीक है चार अंतर के जगर में आप एक अंतर बढ़ा तक यहां से इस तरीके से बनाएंगे यहां तक आ बना लेंगे थोड़ अज नीचे आपका बचेगा उसको आप फिर बना लेंगे चले इसको आगे बढ़ाते हैं इस प्रकार से आपका यहां तक आ जाएगा यहからफित कर लेंगे अपना पूरित्र के समानों का उत्सरजन तंत्र का यह जित्र हो जाएगा ठीक है यह आपका कम्प्लिक्ट हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं आगे देखते हैं बनंबर बनंबर में क्या पूछा गया आपसे कि पेसमेकर यंत्र किस का रहेतू परियोग किया जाता है तो आपका एंसर हो जाएगा कि दिल की धड़कन को नियंत्रत रखने के लिए पेसमेकर का उप्योग किया जाता है यह एक चिकित सिय उपकरण होता है जो दिल की मास पेसियों से संपर्क करने के लिए इलेक्ट्रोड द्वारप्रदत विद्यूत आवेगों का उप्योग करता है दिल अर्थात हिर्दय के मूल पेसमेगर का प्रयाप्त तेजी से काम नहीं करने या फिर दिल की विद्यूत चालन परडाली में और रोध आ जाने के वज़े से पेसमेगर का प्रात्मिक प्रयोजान के रूप में किया जाता है तो यह इसका एंसर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो प्रशन पांच आ जाएगा प्रशन पांच क्या है अपका कोशन पूछा गया है प्रशन पांच में आपका पूछा गया है कि किसी पारिस्तितिक तंत्र में उर्जा परवा कैसे होता है किसी भी पारिस्तितिक तंद्र में उर्जा का परवा किस परकार से होता है यह आपको बताना है अपने सब्दों में आपको बताना है तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा कि प्राणिक जीवन की विभीन जयव क्रियाओं के संचालन के लिए उर्जा आती आवसकता होती है प्रिफ्वी के ध्रातल द्वारा और बचा से तीस प्रतिसत प्रकास को धर्ती की वायू में उपस्तित धूल के कड़ियों आकास मौजूद बादल प्रावर्तित कर देते हैं तीस प्रकार से आपका 100% हो जाता है प्रकास ठीक है अब यह 100% जो प्रकास होगे यह कहा कहा जाते तो विभीन पास्थितिक तंत्रों में संचालित खाद स्रिंकलाओं में भोजन एक पोसक इस्तर से दूसरे पोसक इस्तर पर इंस्थानांत्रित होता है और दूसरे सब्दों में भोजन के माद्यम से उर्जा का अभी गमन विभीन पोस इस तरों में खाद स्रिंखला के द्वारस अंचालित होती है तो पाज्थितिक तंत्र में उर्जा के परवा को उर्जा गतिकी के सिधान के अधार पर समझा जाता है जैसे आप यहां पर देखोगे कि जो हरे मैं पीर पर घास उसको कुछ जानुवर खात मैं उस जान वर कुष बड़े जानुवर खात में होता है इस परकलीन मैं निल्टनमी एप अभी तक हमारे चैनल पो सब्सक्राइब नेकिया तो जल से सब्सक्राइब कर लिए और बढ़न को दबा hai क्योंकि इस चैनल में जल्द है आपके लिए 10 और 12 के दोनों कलास के बोर्ड एक्जाम के लिए इंपोर्टन कोस्टन अपलोट किया जाएगा जिससे आप तयारी करके अच्छे मार्क्स एक्जाम में ला सकते हैं 80% तो ला ही सकते हैं इतना कनफर्म है तो चलिए देर ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और माह नवांबर के एक अच्छा दस्वी गडित का असाइमेंट को सॉल्व करते हैं साथ या आप यादी बाकी सब्जेक्ट के अभी तक असाइमेंट नहीं लिखे होंगे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन में चले जाएए या हमारे चैनल के प्लेइलिस्ट में चले जाएए वहाँ आपे आपके पूरे subject के वीडियो के answer मिल जाएंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्रशन एक में क्या पूछा गया है आपसे प्रशन एक सबसे पहले आपसे पूछा गया है कि ABC एक त्रिभूज है जिसमें AD भूजा BC पर लंब है तो सीध कीजिए कि AB square plus CD square is equal to BD square plus AC square यह आपको सीध करना है जब AD क्या हो भूजा BC पर लंब हो ठीक है तो आप यहाँ पे सबसे पहले उत्तर में लिख देंगे दिया है AD लंब है किस पर BC पर इस प्रकार से आप लिख देंगे ठीक है AD क्या है यह देखिए आपका AD है लंब किस पर है BC पर लंब है तो यह हो जाएगा आपका अब आगे लिखेंगे कि सीध करना है क्या सीध करना जो आपको प्रस्ण में पूछा क्या है वह आप यहाँ पे लिख देंगे कि सीध करना है तीसे परकार से आप लिख देंगे अब आगे बढ़ते हैं तो आप लिखेंगे त्रिभूज त्रिभूज क्या हो जाएगा आपका A, D, B में A, D, B में A, B का स्कॉाइर बराबर B, D का स्कॉाइर प्लस A, D का स्कॉाइर पायथा गुरस परमे से चलिए यहां पर देख लेते हैं त्रिभूज में देखिए A D B तो यहां से आपका A हो गया यह D हो गया यह B यहां पर ठीक है तो A B का स्कॉयर यह करणा का स्कॉयर हो जाएगा बराबर क्या है आपका B D का स्कॉयर तो यह B D का स्कॉयर हो जाएगा कि उसके बाद AD का SQUARE हो जाएगा यह होता है आपका किस्से पाइथागोर्स परमेस इसे आप लिख देंगे समी करण नंबर 1 इसी परकार क्या हो जाएगा इसी परकार आपका कि त्रिभूच ADC में AD AD यह हो गया आपका और यह C हो गया ठीक इसमें AC का SQUARE यह आपका करण हो जाएगा बराबर AD का SQUARE यह आपका लंब हो गया, प्लस क्या हो जाएगा, CD का स्कॉर्ण, यह आपका अधार हो जाएगा, यह भी आपका किस्स होगा, पाइथागोरस परमेस, इसे आप समी करड़ नंबर 2 देंगे, तीस प्रकास से आप लिख लेंगे, आगे आप लिखेंगे कि समी करड़ 1 में, समी करड़ 2 को घटाने पर, समी करड़ 1 में, समी करड़ 2 को घटाने पर, तो सबसे पहरे आप समी करड़ 1 लिख दिजे, फिर समी करड़ 2 लिख दिजे, फिर नीचे आप माइनस का सिन लगा दिजे, अब जब माइनस करेंगे, आप तो देखिए, जो पहले AC square plus का था वो minus का बन जाएगा यहां पर इसी परकार AD जो plus का था यह भी minus का बन जाएगा और CD जो plus का था यह भी minus का बन जाएगा तो यहां पर total क्या हो जाएगा आपका AB का square आपका plus हो जाएगा उसके बाद माइनस हो जाएगा आपका AC का स्क्वाइर हो जाएगा यहां से इसी परकार यहां पर हो जाएगा आपका BD का स्क्वाइर माइनस का हो जाएगा आपका यहां पर देखे AD स्क्वाइर, AD स्क्वाइर प्लस और माइनस है तो यह दोनों कट जाएगा में बचता है क्या बच्चा कि AB का स्कॉयर माइनस AC के स्कॉयर ब्राबर BD का स्कॉयर माइनस CD का स्कॉयर अब यहाँ प्रशने कर लेंगे यह AC जब माइनस इधर आएगा तो इधर में प्लस में हो जाएगा यह CD जब इधर जाएगा तो अधर प्लस में हो जाएगा तो पक्षांतर करने के बाद आपका वेल्यू यह आ जाता है यहीं आपको सीध करना था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस्ने करमांग दो की ओर तो प्रस्ने करमांग दो में आपसे क्या पूछा गया है कि यदि कोई रेखा ABC की भुजाओं AB और AC को क्रमशा बिंदू D और E पर प्रतिछेद करे तथा भुजा BC के समांतर हो तो सीध करना है आपको कि AD बटे AB बराबर AE बटे AC होता है या आपको सीध करना है तो चलिए उत्तर में लिख देंगे आप सबसे पहले क्या है कि DE प्रतिछेद है किस पे है BC पे है जो आपके कोशन में पूछा गया है वो ही आपको यहाँ पे लिख देना है तो यहाँ पे आप इस परकार से बना समागना अनतर यहां पर हो जाएगा आपको कि DE हो जाएगा ठीक है अहाँ पर यहां पर अता आप लिख देंगे AD बटे DB टिक rok ृ जो क्या में है आपका AD है दिखिए वह BD दोनों आहिए समागना आनतर बटे हoh जाएगा पिर बराबर क्या है AE बटे EC हो जाएगा ठीक है ये कर दिए अब आप इसको लिख देंगे उल्टा करने पर तो जैस्ट आपोजिस हो जाएगा DB बटे क्या हो जाएगा आपका AD हो जाएगा और EC बटे AE हो जाएगा दोनों पक्षों में आप एक जोड़ने पर आप लिख देंगे AD हो जाएगा ठीक है यह जो पद है DB प्लस AD का मांन क्या है यहाँ प्र भूज जाएगे DB प्लस AD तो यहाँ प्र देखोंगे कि यह DB है और यह AD इन दोनों का आप यदि टोटल करोगे तो AB हो रहा है कि नहीं यदि DB और AD को जोड़ने पर AB हो रहा है तो उसके जगह पर हम वहां मान रख सकते हैं तो चलिए यहां पर आप रख देंगे उनका मान रख देंगे ठीक है तो यहां पर AB मान रख दें इसी परकार से इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहा पुछा गया है आपसे प्रस्तक्रमांग तीन में पुछा है कि विरित की तिरिज्य ग्याद कीजिए यदि जीवा की लंबाई तथा केंद्र से दूरी क्रमश आठ सेंटीमेटर और तीन सेंटीमेटर हो मतलब यहाँ पर जो जीवा की लंबाई है वह आपका आठ सेंटीमेट यह मानद करके आपको रचना करना है, चल्य है, आगे बढ़ते हैं और इस रचना को करते हैं, तो आप उत्तर में लिखे देंगे रचना, रचना लिखने के बाद लिखे देंगे आप कि बिंदू O को, बिंदू A तथ B से मिलाया गया, ठीक है, तो एक पहले आपको वृत मिल को जाएगा वह मिलाने के बाद यह पर गिा वाल की दूरी ढूरी 8,000 एकम भी बिच दूरी यह प्रिके नहíं के लिखे के बनाएंगे ट्रिभूब्धि झिठे गोगार में से ओ ये का स्कॉयर बराबर OD का स्कॉयर प्लस AD का स्कॉयर अब OD का मान है आफ़े 3 और AD का मान है 8 यहाँ पर देखो A से B तक की मान पूर 8 है तो आधा क्या होगा? 4 ही होगा तो 4 के स्कॉयर कर देंगे इस परकार से 9 प्लस सुला हो जाएगा दोनों को जोड़ेंगे तो 25 हो जाएगा अजब सामने से स्कॉयर A स्कॉयर को हटाएंगे O A बराबर तो ये अंडर रूट में आजएगा और अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो 5 संटीमेटर हो जाएगा यही आपको ग्याद करना था एंसर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं प्रशन करमांग 4 की और प्रशन करमांग 4 में क्या पूछा गया है प्रशन करमांग 4 में पूछा है आपसे कि सिद्की जी कि चक्रिय चतुरभुच के सम्मुक कोणों का योग फ़ल 180 होता है यदि ये कि ये चतुरभुच कोण हो ठीक है इसको आप दो भागों में डिवाइड कर लो तो बराबर आदा आदा जो कोण होते हैं उनको ये दिवाइड करोगे तो उनका योग क्या हो जाएगा आपका 180 होता है ये बोल रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहां पर क्या होगा इसका आप उत्तर में सबसे पहले लिख लेंगे कि ABCD एक चक्रिय चतुरभुज है सीद करना क्या है आपको A प्लस AC इस इकल टू क्या है आपका सुरी ये क्या हो जाएगा कोण A कोण A प्लस कोण C बराबर कोण B प्लस कोण D बराबर क्या हो जाएगा आपका 180 यहां आपको सीद करना है आप यहां पर रचना लिखेंगे लचना O को बिंदू A तथा C से मिलाया मैंने ठीक है ऐसा लिख देंगे तो यहां पर आपका सेंटर में O हो जाएगा उसको A और C से मिला देंगे इस परकार से के विरिद बना लेंगे उत्पत्ति आप लिख देंगे कि कौण AOC AOC से इस परकार से ठीक है तो बराबर क्या है हुआ 2ADC के बराबर है यह जो ADC है यह 2ADC के बराबर है हुआ यह आपका समय करण नमर 1 हो जाएगा नीचे लिखेंगे अब आप चाप ABC के केंदर पर बना कौण तो ABC के जो केंदर पर है वहाँ पर जो कौण बनता है उसके बारे में आप लिखेंगे तो इस परकार से आपका यहाँ पर एंसर हो जाएगा देखे इस परकार से आप नोट कर लेंगे नोट करेंगी इनको solve करेंगे इस प्रकार से आपका आजाएगा 360 बटे 2 बराबर korn d plus korn b हो जाएगा ठीक है जब इस से solve करेंगे आगे तो चत्र भुझ में इन मानों को रख देंगे जब चत्र भुझ में इन मानों को रख देंगे तो कोड़ आपका CD बराबर भी 180 हो जाएगा और AC बराबर भी आपका 180 हो जाएगा ठीके इस परकार से 180 मान आ जाएगा और इन मानों को जब जोड़ते हैं तो हमारा यहाँ पर final answer आ जाता है अराम सब वीडियो रोक करके देखेंगे तो आपको पूरा answer मिलेगा क्या हो जाएगा कोड़ A प्लस कोड़ C बराबर होता है आपका क्या कोड़ B और कोड़ D यह दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं और इनका मान हो जाएगा आपका 180 होता है इस परकास आपका प्रस्ण 4 कंप्लेट होता है आगे बढ़ते हैं प्रस्ण करवांग 5 की और प्रस्ण करवांग 5 देखते हैं क्या पूछा गया है तो पूछा है कि त्रिभूज A, B, C के परिगत वृत की रचना कीजिए जिसमें A, B बराबर 8 cm B, C बराबर 5 cm और B बराबर 60 degree है रचना के पद भी लिखिए तो यह आपको पहले त्रिभूज बनाना है त्रिभूज के अंदर में आपको एक विरित बनाना है पहले क्या करेंगे इस तरीके सब त्रिभूज बनाएंगे त्रिभूज के अंदर में विरित बनाएंगे और वहाँ पे आप बनाएंगे लिखेंगे चलिए आगे हम लोग रचना करते हैं उत्तर में आप लिखेंगे सबसे पहले रचना के पद पहला होगा रेखा B, C को 5 cm बनाएंगे एक आप B, C जो भी खिचेंगे वो 5 cm का बनाएंगे फिर बिन्दू B से 7 डिगरी के चाप पर 8 cm बिन्दू A तक बनाएं अब यहां से आपको कुछ खिचना है रखे रहे रहे वह क्या होगा 8 cm को होगा A तक बनादी यहां पर A हो जाएगा इस तरीके से अब कौण A, B, C और कौण B, C, A के कौण सम्दूई भाजक खिचें जिस बिन्दू पर काटे उसे बिन्दू O मनाएं ठीक है अब यहां पर आप दोनों तरके से काटेंगे तो काटने पर जो मिलता है उसे आप बिन्दू O बना लेंगे जैसे यहां पर दिया हुआ देखिए यह पहले त्रिभूज बनाएं ठीक है अब यहां से यह जो काट राइंग को हम लोग O मान ले रहे हैं यह बिन्दू क्या है आपका O है इस प्रकार से आप लिख लेंगे और चौंता पॉइंट आपका हो जाएगा कि बिन्दू O को के इंपोर्टेंस होने वाला है क्योंकि जल्द ही इसमें 10 इं 12 दोनों को अक्षाओ के बोर्ड एक्जाम के इंपोर्टेंट कोश्चन अप्लोड किये जाएंगे जिसका तयारिकर आप लगबग 80% ला सकते हैं यदि आप थोड़ा और एक्स्ट्रा मेहनत करेंगे तो 85-90% प्ले लिष्टें में चले जाएंगे वहाँ पर पूरे वीडियो मिल जाएंगे और एसाइमेंट लिख सकते हैं तो बढ़ते हैं देखते हैं प्रश्ण कर्मा के एक में क्या पूछा गया है आपसे कि परिवार लगु एवँ वरम असमति पाठे पर्यूप्त सुक्ति लिखित्वा हिंदी भाष्या त्रिशत त्रिशत सब्देशु भावार्थ लिखित तो यहां पर एक पार्ट है आपका परिवार लगू एवम वरम ठीक है यह जो पार्ट है इस पार्ट से आपको दो सुक्ति लिखना है और उस सुक्ति का भावार्थ लिखना है ठीक है क्या लीखना है, भावार्त लीखना है, कितने में? तीस, तीस सब्धों में आपको लीखना है दो-दो नमबर कहोंगे, दोनों चार नमबर के हैं, तो सबसे पहले उत्तर कर्मा का आप डाल करेकर पहला सुक्ति लीखेंगे टीके, ऐस नमबर की क्या हो गया आपका? स्वार्थ की अधिक्ता होती है मनुस्य जब अपने स्वार्थ को महत्ता देने लगता है तब उसे दुख के अनुभूती होने लगता है तो यह आपका पहला सुक्ति का भावार्थ हो जाएगा आगे बढ़ते हैं देखते हैं दूसरा सुक्ति तो दूसरा सुक्ति है आपका संसारे दुखानी शुखानी चर्चक्रवत ठीक है अब इसका आप भावार्थ लिखेंगे तो इसका हो जाएगा कि इस सुक्ति का अर्थ यह है कि समय गति सील है परिवर्तन सील ही समय का आधार है इसलिए मनुस्य के जीवन में दुख और सुक्र का चक्र चलता रहता है इस परकार सब का प्रशने कंप्लीट हो जाता है प्रशने 2 की और बढ़ते हैं देखते हैं प्रशने 2 में क्या पूछा गया आपसे तो प्रशन दो में आपसे पूछा है कि प्रदत गध्यम पठित्वा निर्देश अनुसारेड उत्रत यहाँ पर आपको यह जो गध्य दिया गया है इस गध्य को आपको पढ़ना है और निर्देश के अनुसार इसके उत्तर आपको देने हैं एक नमबर एक कोशन के लिए टोटल चार नमबर हैं यहाँ पर क ख ग और ग आपको चार एंसर देने हैं तो यहाँ पर पढ़ने के बाद इनका एंसर देना है आपको ठीक है तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम लोग का का उत्र देख लेते हैं तो यहां पर गच्छामी जो सब्द आपका दिया है गद्य में उसका आपको समानार्थी या प्रहवाची सब्द आपको लिखना है तो वहाँ समानार्थी नाम क्या हो जाएगा यामी हो जाएगा आपका गच्छामी का तिसरा गच्छा का हम रोकी को देखते हैं तो प्रती दिन में अत्र में इति पदे का वीभक्ति आप में इसमें क्या बोलना है विभक्ती देना है तो यहाँ पर आपको हो जाएगा दूित्ति हो जाएगा आगे बढ़ते हैं घर की ओठ तो घर में आपसे पूछा गया है तो आपको विलोम शब्द बही हो जाएगा इस प्रकार से प्रशन दो आपको complete होता है आगे बढ़ते हैं हम लोग प्रशन कर्मांग 3 कियो प्रशन कर्मांग 3 में आपसे क्या पूछा गया देखते हैं विचित्र साक्षी पाठाधारंती पद्यम पंचु शात चतुर्थ पदम लिखिता तो यहाँ पर एक पाठ है आपका ठीक है विचित्र साक्षी इस पाठ के आधार पर यहाँ पर प्रतिक वक्य में 3 सब्सक्राध लिखना है यहाँ पर जो ब्रेक्ट में दिया हुआыми कोस्टेक में दिया हुआ इसी में से आपको choose करना है और जिसका चौथा पद यहाँ पर रिक्तिस्तान पर आपको फिल करना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आदा नमर प्रतेक question पर है total 8 question यहाँ पर फिल करेंगे तो आपको 4 नमर मिलेगा आगे बढ़ते हैं निर्जने क्या हो जाएगा निर्जने यहाँ पर र छुड़ गया है जम्य वहाँ आप बना लेंगे निर्जने हो जाएगा तीसरा का हो जाएगा दरिद्र चौथा तक्त्वा हो जाएगा क्या हो जाएगा तक्त्वा हो जाएगा और पांचवा हो जाएगा दुर्बला, छटा होगा, निक्या, ठीक है, और सातवा हो जाएगा और बुध्य, और आठवा होगा आपका कल्यार कारी इस परकार से आपके पूरे आठों के उत्तर हो जाएगे, यहाँ पर आप क्या करेंगे, पहले इन तीनों पदों को लिखेंगे, यहाँ पर यह जो तीन पद दिये हैं, तीन पदों को लिखेंगे, इसका बद कॉमा डाल करके यहाँ पर आपना चौथा पद लिखेंगे, तो सोडस वाक्य निबंद लिखिता है तो जो जन नायक है हमारे सुभास चंद्र बोस इनके विशय पे आपको संस्क्रीट भासा में 16 वाक्य में आपको निबंद लिखना है कितने वाक्य में? 16 वाक्य में आपको निबंद लिखना है तो चलिए एंसर इस्टार्ट करते हैं उत्तर लिखते हैं हम लोग एक एक वाक्या पहला वाक्य हो जाएगा आपका विश्वे इसमीन स्वतंतरता सेनानी सुभास नाम को न जानाती मतलब हो जाएगा कि सुभास नाम को को न जानता वी सुपुर जानता है कि स्वतंतरता सेनानी थे ठीक है दूसरे के और बढ़े हैं हम लोग हो जाएगा श्रा क्रांतिकारी नेता आसित यह एक क्रांती कारी नेता थे तिसरा अश्य जन बढ़ ग्यप्रांते 1897 तमे जनवरी माशा से 23 तारिका याम अववत इनका जनम 23 जनवरी को हुआ था 1897 में हुआ था बढ़ प्रांते में हुआ था इस परकार से आप इसका एंसर नोट करेंगे तीन हो गया आगे बढ़ते हैं देखते हैं 4 और 5 पॉइंट चौथा पॉइंट क्या है अश्य पिता जानकी नात बोश आसित इनके पिता का नाम जानकी नात बोश था 5 हो जाएगा आपका बाल लेकाल से बुद्धिमान धिर साहस युगत च युगत बच्चित थे आगे बढ़ेंगे तिसी परकार से आपका 6, 7, 8, 9, 10, 11 और यहाँ पे 15, 16 तक हो जाएगा च्छटा देखते हैं क्या है च्छटा है आपका सह काली काता, नगर्या, सिक्छा, प्राप्त, वाह साथवा हो जाएगा आपका सह असहयोग, आंदोलने, सनलगन, अववद आठवा हो जाएगा, स्वतंतरता, यार्थ, प्रतिस, सदा, प्रयासरत, आसित, यह स्वतंतरता, प्राप्तिक के लिए हमेशा प्रयास किये थे तिस परकार से आप 8 के बद 9, 10, 11 लिखेंगे, ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो यहाँ पे आपको बाकी एंसर भी दिया हुआ, इसे भी आप नोट डाउन करेंगे, यहाँ पे 11 हो गया, 12 हो गया, 13 हो गया, ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो यह आपको 2 पॉइंट और दिये हुए है, 14 और 15 तो इस प्रकास से आप पूरा लिख लेंगे, यहाँ पे आपको complete answer का उत्तर मिल जाएगा, आगे बढ़ते हैं, तो आगे आपका प्रश्न कर्मांग 5 आता है, प्रश्न कर्मांग 5 में आपसे क्या पूछा गया है, कि अधू लिखते शू वाक्येशू, रेखांडिक, पद बताना है कि वे विशेशर पदम हैं या विशेश्य पदम हैं, यह दोनों आपको बताना है, तो यहाँ पे क देख लिजे, आपका उत्तर हो जाएगा, विशेशर पदम है, और ख क्या है, विशेश्य पदम है, आगे बढ़ते हैं, ग और ग की ओर, तो आपका ग हो जाएग विश्यष्या पदम है और घन भी विश्यष्याद पदम मतलव सुर्य विश्यषड पदम तो ख और ग्र विश्यष्या पदम है इस प्रकार साफ का answer complete होता है तो समाजेविग्यान का पहला प्रस्णा आपका पूछा गया है कि आएकर और उत्पादक सुल्क में क्या अंतर है तो सबसे पहले हम लोग देते हैं आएकर क्या होता है उसके बाद उत्पादक सुल्क में क्या होता है उसके बारे में हम लोग देखेंगे सबसे पहले हम लोग आईकर के बारे में देखते हैं तो आईकर वेक्ति की नीजे आई पर लगाया जाता है आई के कई सुरोथ हो सकते हैं जैसे वेतन, भत्ते और पेंसन इसके अलावा कोई वेक्ति बैंक में रखी जमारासी पर भी ब्याज अर्जित कर सकता है अपनी किसी संपत्ति को किराय पर देकर भी या आई प्राप्ति कर सकता है इन सभी आई पर वेक्ति को आईकर देना होता है आईकर एक निश्चित आई के अधिक आई की रासी पर देना होता है आईकर कूल आई का एक निश्चित प्रतिसस होता है जिनकी आय जितने ही अधिक होती है उतना ही अधिक आयकर का भुकतान करना होता है इस परकार से आपका आयकर हो जाएगा आयकर के बाद आपको उत्पादन सुलक का लिखना एंसर तो उत्पादन सुलक क्या होता है देख लितने हैं जिससे उपोक्ता को उत्पादित की गई वस्तु के लिए अधिक सुल्क चुकाना पड़ता है, तो यह हो जाएगा आपको उत्पादन सुल्क, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस्ने कर्मांग 2 की ओर और देखते हैं प्रस्ने 2 में क्या पूछा गया है, प्रस्ने 2 है आपका, उत्पादन से पूरे देशवासियों को लाब हो, केवल कुछ नीजी कमपनियों को नहीं, इसके लिए क्या किया जा सकता है, तो पहला है, उत्पादन के संदर्म में इस्थाने समाज को प्रागम से ही जागरूप किया जाना चाहिए, ध्यान रहे कि जानकारी का वित्रर अ अत्यांत आवस्यक है, तीसरा हो जाएगा कि नियम कारून का पालन नहीं किये जाने की दसा में कठोर कारे वाही हो, चाहता हो जाएगा आपका कि इस्थाने लोगों को सुसाइटी बना कर तथा सिक्षित करके उत्पादन कारे किया जाना चाहिए, तो इस परकार हो हैं तो यह का दो तीन नमबर आप डाल देंगे तो आपको पूरे मार्ग से मिलेंगे इसके साथ में पांचवा हो जाएगा लाप का वित्रड इस परस्ट होना चाहिए पांचवा के बाद छठा आता है आपका कि स्थाने सुसाइटी को अधिक टक्निकी उपलवद करानी चाह आपका कि 1933 के सुरुवात में हिटलर ने सांति पूर्ड निती अपनाने का आस्वासन दिया तथा उसका मुख्य लक्ष वर्साइश संदी की अपमान जनक सर्तों को खत्म करना और जर्मनी के लिए समानता की स्थिति प्राप्त करना था वह चाहता था कि किसी भी तरीके से जर्मनी उनिस सो उनिस में खोई छेतरों को वापस मिला ले उनिस सो तैस में हिटलर की जर्मनी ने पुना ससकती करण की निती अपनाई और धीरे धीरे हवाई जहाजों टैंकों वह पंडूबियों से लेज ससक्त सेना का निर्मार किया सन 1935 में हिटलर ने वायू सेना इवाम सेनाओ में अनिवार भरती जैसे घोसड़ा की जो सीधे तोर पर वरसाइ संदी की अवहिलना थी 1935 में सार घाटी को जर्मत संग्रार द्वारा जर्मनी में मिला लिया गया तो इस परकार से आपका हिटलर की विदेशी नीती थी यह आपका एंसर हो जाएगा ठीकर फोड़ा से अब और बचायती से भी आप नोट कर लेंगे इस परकार से अगे बढ़्ड़ते हैं अक्यार 4 कि क्या पॉच्छा गया आप ? प्रस्णा चार है सरकार के ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं जो गरीबों को काम करने से सीधर जुड़े हुए हैं तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा कि लोगों के आजिवका को सुनिष्टित करने का दाइद तो भी सरकार का ही है सरकार द्वारक काम करने का अधिकार और महात्मा गांधी राष्ट ग्रामिड योजना या उससे जिसको बोलते हैं रोजगार ग्रांटी कानून या मनरेगा बनाया गया इस कानून के तहट सरकार के वह जिम्मेदारी तैक की गई कि वह ग्रामिड इलाकों के प्रतेक परिवार को साल में सव दिन तक का कार्य उनकी मांग पर उपलब्द कराएगी यह कारे लोगों को उनके इलाकों में ही उपलब्द कराना होगा और इसके लिए होने वाला पुंजी गत खर्च तथा मज़्दूरी का भुकतान सरकार करेगे इस्थानी इस्तर पर रोजगार उपलब्द कराकर मंदरिगा के तहट सामूही कुपयोग से कई कारियों जिससे चेक डेम, शड़कें, तलाब, वाटर और क्या हो जाएगा आपका हार्वेस्टिंग संद्चना है आधी का निरपान किया जा सकता है इस परकार सरकार ने इन पर मुक्य योजनाओ के द्वारा गरीबों को काम करने का अथक पर्यास दिया तिक गरीबों को कम करने का कम नहीं कम होगा आपका तिक काम नहीं होगा तिस परकार से गरीबी संक्या कम करने के लिए यह पर्यास था सरकार का अब प्रसना आगे हम लोग बढ़ते हैं 5 के गर प्रसना में देखते हैं पांच में क्या पूछा ग är आपसे, तो प्रसना 5 आपसे पूछा है कि अध्योगिक प्रदेश अष्थिर क्यों होते हैं एक बाद एक जगह में उध्योग विक्सित होने के बाद वहाँ के उध्योग क्यों हड़ जाते हैं इसके आपको कारण लिखने है पहले कारण हो जाएगा कि कच्छे माल की कमी हो जाता है जब वहाँ पे माल की कमी हो जाएगे तो वहाँ पे उद्युक्षेतर क्यों रहेगा ठीक है जिसके कारण वहाँ से हट जाता है दूसरा हो जाएगा उत्पादन लागत का बढ़ना धीरे धीर उसमें कमी होती है तो उत्पादन करने में आमाद लागत भी बढ़ जाती है जिसके कारण वहाँ से हट जाता हो दियुक्षेतर तिसरा हो जाएगा स्रमिक, संगटनों की उक्षित, अनुक्षित मांगों की कारण योदि जर्दा दिन का कर दो चलने लगता है तो वहाँ पे स्रमिक जो होते हैं वो मांग भी करने लगते हैं जिसके कारण वहाँ से हट जाता है 4 पार जाटा हो जाएगा लाब में कमी जब वहाँ पर उत्पादा नहीं कम होगा तो लाब में भी कमी आएगा तो ये कारण हो जाएगे इसके अलावा एक दो कारण आप और लिखे लेंगे तो छटा कारण हो जाएगा कि आपका अद्योगिक तक्निकी का पूराना हो जाना और सात्वा हो जाएगा आपका कि खनन के कारण उस छेतर की भूजल सनचना में बदलाव होता है इसलिए खनन ना केवल वहाँ के भूमे और वन को परभावित करता है बलकि नदियों को भी परभावित करता है ठीक है तो इस परकार से परभावित करता है साथ यह आपने अभी तक चैनल के जिस सब्सक्राइब ने किया तो जल से सब्सक्राइब किजिए और टेंथ हम ट्वेट के बच्चों को वीडियो जरूर सेर कर ताकि वो अभी एंसर आसानी से लिख सकें चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जय हिन बाई बाई